आज हाम बनाएंगे चिकन तंगडी कबाब तंगडी कबाब बनाने के लिए सबसे पहले हाम लेंगे तंगडी आज हाम तंगडी कबाब घर पे बनाने वाले हैं तो इसको हाम सबसे पहले यहां से चीरा मारेंगे और जो धागा है ये देखिए धागा इसको हम निकाल देंगे ये धागा हड़ी और मास्क को जोड़ता है जिससे कि हमरा चिकन टाइट यानि कि थोड़ा कड़क लगता है तो इसको हम ये निकाल देंगे तो ये हड़ी छोड़ जाएगा तो आपका चिकन थोड़ा सा सौफ्ट लगेगा पकने के बाद फिर हम इसको ऐसा सीरा मारेंगे दोनों साइड से ऐसा कॉट मारना है और हम दूसरा तंगडी को भी सेम इसी परकार से काटेंगे आप ध्यान से देखे कि मैं कहां से काट लगा रहा हूँ यह देखे है दागा यह दागा को हम ऐसे गर के थोड़ा सा खीज के हम निकाल देंगे और फिर इसमें भी हम ऐसे ही काट मारेंगे यानि कि गईरा तीरा मारेंगे और अच्छा से क्लीन करेंगे अबि किलीन करने के बाद हम इसको करेंगे मेरेनेट मेरेनेट करने के लिए हम इसको डालेंगे एक बॉल में बॉल में डालने के बाद हम इसमें अभी एट करेंगे आमारा ब्लाग सॉल्ट और रेगुलर सॉल्ट जीरा पावडर किचान केंग कोरिंडर पावडर चार्ट मसला रेड़ चिल्ली पावडर अब यह हमने सारा मसला डाल दिया आप इसमें गरम मसला या तंदूरे चिकन मसला भी एट कर सकते हैं अभी हम डालेंगे इसमें जिंजर गार्लिक का पेस्ट और हम इसमें डालेंगे तेल आप अगर राय का तेल आपके पास है तो आप इसमें राय का तेल डाल सकते हैं हम इसमें अभी cooking oil डाले है इसके बाद हम इसमें डालेंगे दही आप हैंकर करकर इस्तिमाल करेंगे तो अच्छा रहेगा यह दही जाड़ा है तो मैंने यहां पर regular दही का इस्तिमाल किया हुआ है अभी हम इसको अच्छा से mix करेंगे और अच्छा से mix करने के बाद हम इसको 30 मिनट के लिए ऐसे ही इसको ढाक के छोड़ देंगे आप इसको freeze में भी रख सकते हो और हम इसमें एट गरन बुल गए निम्बू तो अभी हम इसमें एट गरने हैं निम्बू निम्बू का रवस एट गरने के बाद हम इसको mix करेंगे और इसको आरदा गंटा के लिए हम इसको छोड़ देंगे आरदा गंटा बाद हम एक प्यान में बटर डालेंगे बटर को पिगलने के बाद थोड़ा सा पिगलना देंगे इसको और इसमें हम डालेंगे जो हमने मैरिनेट करके रखा हुआ तंगडी है इसको आम डालेंगे यह देखिए इस तरह से अच्छा से मसला लगा के हम इसको अभी प्यान में डालेंगे आप ऐसे गरके दुस्तरा भी तंगडी को आपना प्यान में ऐसे डालेंगे मैंने ग्यास का प्लेम को 36 में रखा हुआ है अब यह हमारा ग्यास इतना फास्ट नहीं है मीडियम है क्योंकि ज्यादा फास्ट रालेंगे तो यह जलेगा पकेगा नहीं हम इसको 3-4 मिनिट पकने के बाद फिर दुस्तर साइड से पल्टी करके पकाएंगे इसको टूटल पकना में 12-14 मिनिट का टाइम लग जाता है इसको आप आराम आराम से पल्टी करें और और तरश से पकाते रहें और मसाला जो भी फैलता है उसको आप एक कठा गरते रहें अभी देखें हमरा तंगडी कवाब पकना लगा हुआ है मैंने आपको बताया कि इसको पकना के लिए आप सोलो ग्यास में अगर आप पकाते हैं तो आपको 12 मिनिट से 14 मिनिट का टाइम लगता है मैंने अभी 14 मिनिट बाद ग्यास को बंद कर दिया और इसको एक पिलेट में निकाला अभी हम इसको सर्फ गरेंगे सर्फ गरने के लिए मैंने एक पिलेट लगाया हुआ है जिसा कि आपको होटिल में देखना को मिलेगा आप रेश्टुएन में जाते हो तो इसी तरह आपको सजा के भेजते हैं तो आप घर पे भी ऐसा बना के खास सकते हो आज आपने सिखा कि तंगडी कबाब घर पे कैसे बना सकते हैं अगर अब भी तक आपने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नेके तो पिलीज चैनल को सब्सक्राइब किजिए और बेल आइकन को दबाईए वीडियो देखने के लिए बहुत दो शुक्रिया गर पेस को ट्राइ किजिए और आपको कैसा लगा जरूर कमेंट वक्स में लेख की वेजिए